Welcome to SSS defence academy. Friends, आज के इस वीडियो सेशंस में मैं आप सभी के साथ डिस्कस करने वाला हूं the Bihar regimental centre Danapur cantt Bihar में जो आज सिविलियन पोस्ट का एग्जामिनेशन कंडक्ट हुआ है। सिविलियन पोस्ट में बहुत सारी पोस्टें थी, जैसे कुक, बार्बर, सफाई वाला, वाशरमैन, कारपेंटर का एग्जामिनेशन कंडक्ट हुआ है आज ही, यानी 26-june-2022 को। देखिए, रिपोर्टिंग टाइम 7 बजे था मॉर्निंग में और ये एग्जामिनेशंस ऑफलाइन मोड में हुआ है, ठीक है। तो इसकी फुल एनालिसिस बताने वाला हूँ कि इन सब का जो एग्जामिनेशंस कंडक्ट हुआ है, कुक, बार्बर, सफाई वाला, वाशरमैन, कारपेंटर, इन सब का एग्जाम जो है पैटर्न सेम था, सेम क्वेश्चंस पूछा गया था, ठीक है। सबका एक ही साथ एग्जाम एग्जाम कंडक्ट हुआ है। तो मैं आपको बता दूं कि इसमें टोटल देखिए 150 क्वेश्चंस पूछे गए थे सभी पोस्टों के लिए। दो डेढ़ सौ क्वेश्चंस में रीजनिंग के 25 क्वेश्चंस पूछा गया था, जीके जीएस और करेंट्स के क्वेश्चंस 50 थे, इंग्लिश के 50 क्वेश्चन थे, मैथ के 25 क्वेश्चन थे। इस तरह टोटल 150 क्वेश्चन पूछे गए थे। टाइम दिया गया था 2 घंटे का, निगेटिव मार्किंग नहीं था, ठीक है। और देखिए इसमें ओएमआर सीट नहीं दिया गया था, इसमें जो पेपर मिला था उसी पेपर में जो क्वेश्चंस है और इसके ऑप्शन जो 4 थे उसी में टिक आउट करना इस तरह। इसमें ओएमआर सीट पर नहीं भरना था, पेपर पर ही और उसको टिक आउट करके जमा करना था, ठीक है। चलिए मैं आपको पहले प्रूफ दिखा दूं, ताकि बहुत सारे कैंडिडेट ऐसे होते हैं जो बोलते हैं कि फेक है। फेक नहीं है फ्रेंड्स, ये एक कैंडिडेट है, देख सकते हैं। इस तरह लिफाफे में उनका एडमिट कार्ड आया था, उनका सारा कुछ यहाँ पर डिटेल्स था और उनका इस तरह का एडमिट कार्ड था, देख सकते हैं। ये the Bihar regimental centre Danapur cantt Patna, यहाँ देख सकते हैं 26-june-2022 को इनका एग्जामिनेशन कंडक्ट हुआ है। बाकी ये उनका सारा डिटेल्स है एडमिट कार्ड पे। तो ये रियल जितने भी मैं आपको क्वेश्चंस कराने वाला हूँ बिल्कुल 100% रियल और ऑथेंटिक है फ्रेंड्स, देख सकते हैं। आप लोग क्वेश्चंस मिला लीजिएगा। और देखिए जितने भी अलग-अलग सिविलियन का एग्जामिनेशंस होता है आर्मी के अलग-अलग सेंटरों पे, सब में सेम पैटर्न होता है, सब में 150 ही क्वेश्चंस पूछे जाते हैं और इसी पैटर्न पे क्वेश्चंस बनते हैं। तो जिन भी कैंडिडेट के अलग-अलग सेंटर पे बहुत सारे कैंडिडेट भरे हुए हैं, तो आप लोग इस, इस वीडियो को लास्ट तक देखिएगा, आपको फुल एक निचोड़ देने वाला हूँ किस पैटर्न पे क्वेश्चंस बनते हैं और लेवल क्या रहता है एग्जामिनेशंस का। तो चलिए सबसे पहले मैं बता दूं, इसमें जो जीके और जीएस का लेवल होता है बिल्कुल ईजी होता है, ठीक है। और सबसे बात रीजनिंग के बहुत ही ईजी क्वेश्चंस आते हैं, इंग्लिश के भी ईजी क्वेश्चंस आते हैं, मैथ के थोड़ा सा मॉडरेट क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, नहीं तो बाकी सेक्शंस बहुत ही अच्छे होते हैं। तो चलिए सभी क्वेश्चंस एक एक करके डिस्कस कर लेते हैं। ये फर्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था, जितने भी मुझे क्वेश्चंस मिला है, सब क्वेश्चन तो नहीं मिला है, लेकिन जितना भी क्वेश्चंस मिला है ऑथेंटिक्स क्वेश्चंस है।
देखिए फर्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था आईपीएल 2022 के विजेता टीम कौन सी रही, तो ये गुजरात टाइटंस रहा है, आप सभी जानते हैं। ये बहुत इजी क्वेश्चन ये पूछा गया है। जल्लीकट्टू किस राज्य के पारंपरिक खेल है? तमिलनाडु के है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, काली मिट्टी कहाँ पाई जाती है? तो ये महाराष्ट्र में पाई जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, कपास की खेती किस मिट्टी में होती है? काली मिट्टी में पाई जाती है। भारत के तीनों सेनाओं के सर्वोच्च सेनापति कौन होते हैं? राष्ट्रपति होते हैं, ये भी पूछा गया है। भारत के राष्ट्रपति पर महाभियोग कहाँ से शुरू किया जा सकता है? तो संसद के दोनों सदनों से किया जा सकता है। ये क्वेश्चन ये पूछा गया था कि निम्न में कौन इनपुट डिवाइस है, तो ऑप्शंस के अकॉर्डिंग माउस ये बिल्कुल सही था, इनपुट डिवाइस यही है, ठीक है। कीबोर्ड, स्कैनर, माइक्रोफोन ये भी इनपुट डिवाइस है, लेकिन ऑप्शंस में माउस सही था। सूचना के अधिकार आरटीआई अधिनियम कब लागू हुआ था? 12 अक्टूबर 2005 को। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था, डिस्कवरी ऑफ इंडिया पुस्तक के लेखक कौन है? पंडित जवाहरलाल नेहरू है। अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस कब मनाया जाता है? तो 21 जून को मनाया जाता है। बाकी देखिए यहाँ पे एक मैथ में ये क्वेश्चन पूछा गया था, ए प्लस बी के होल स्क्वायर का फार्मूला, तो A square plus B square plus two A B होता है। यूनिट डिजिट से बहुत ही अच्छे अच्छे मतलब अच्छा क्वेश्चन पूछा गया था, इजी क्वेश्चन पूछे गए थे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, जेस्ट, यहाँ पर इंग्लिश में जेस्ट का यहाँ पर साइनोनिम्स पूछा गया था, झील होगा। देखिए साइनोनिम्स के चार क्वेश्चंस और एंटोनिम्स के चार क्वेश्चंस पूछे गए थे, ऐसे कैंडिडेट बता रहे थे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, पैसेज से चार क्वेश्चंस, चार से पांच क्वेश्चंस पूछे गए थे, बिल्कुल ईजी थे, पैसेज से ही मिल जाता था। नेक्स्ट देखिए, एक ये इडियम्स पूछा गया था, read between read between the lines, ये वाला चार इडियम्स नहीं, यहाँ पे चार, हाँ चार क्वेश्चंस पूछा गया था इडियम्स से। यूनिट डिजिट से क्वेश्चंस पूछा गया था मैथ में, टाइम एंड डिस्टेंस से क्वेश्चंस पूछा गया था। बोल रहे थे कैंडिडेट की थोड़ा सा मॉडरेट लेवल था मैथ का, बाकी सेक्शंस ठीक थे। प्रॉफिट एंड लॉस था, एवरेज से पूछा गया था, टाइम एंड वर्क से पूछा गया था क्वेश्चन। कोडिंग डिकोडिंग से दस क्वेश्चंस करीब थे, ब्लड रिलेशन से दो क्वेश्चंस, स्टेटमेंट एंड कंक्लूजन से एक क्वेश्चन, मिसिंग नंबर से भी क्वेश्चंस पूछे गए हैं। तो ये सारे क्वेश्चंस पूछे गए हैं, तो देख सकते हैं ये पैटर्न है सिविलियन एग्जामिनेशंस का। जो भी कैंडिडेट अलग-अलग सिविलियन का फॉर्म डाले हैं अलग-अलग सेंटरों का, तो आप लोग इसी पैटर्न पे तैयारी कीजिएगा। डेढ़ सौ क्वेश्चंस का आप लोग मैथ पे फोकस कीजिएगा, ठीक है। इसमें जो जीके का लेवल होता है ना, बहुत ही मतलब इसमें करेंट्स के एक से दो क्वेश्चंस पूछे जाएंगे, इससे ज़्यादा नहीं। बाकी सारे वहीं ओल्ड क्वेश्चंस पूछे जाते हैं जो फेमस क्वेश्चंस बार बार रिपीटेड होते हैं। I hope कि आपको ये एनालिसिस अच्छा लगा होगा, और यदि एनालिसिस अच्छा लगा होगा तो अपने फ्रेंड्स में शेयर कीजिएगा, ताकि मैं जितनी भी अलग-अलग सेंटरों का एग्जामिनेशंस होगा मैं आपको टाइम टू टाइम आपको अपडेट करता रहूँगा, ठीक है। और चैनल से जुड़े रहिएगा, NAVY MR के जो कैंडिडेट हैं आप लोग चैनल से जुड़े रहिएगा, आपका क्लास स्टार्ट है। तो आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।